इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल को सब्स्क्राइब करें और बेल आइकन तबाएं 24 खंटे के अंदर कॉंग्रिस के सीनिय लीडर्स ने एक बार फिर अपने बयानों से पार्टी के सामने संकट खड़ा कर दिया है कॉंग्रिस के बरिष्ट नेता गुलाम नभी आजवाद ने प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की जमकर तारीफ की जम्मू में एक प्रोग्राइम के दौरान गुलाम नभी आजवाद ने कहा कि कुछ भी हो लेकिन मोदी कभी अपनी असलियत नहीं छिपाते हिंदुस्तान की सियासत में महद 20 दिनों के अंदर दूसरी बार वो नज़र आया जो कभी कभार ही देखने को मिलता है धोर विरोधी दो पार्टियों के शीर्ष नेता एक दूसरे की शान में कसीरे कड़ रहे हैं 9 फरवरी को प्रधान मंत्री मोदी ने लीक से हट कर वेबक्षी नेता की तारीफ पर तारीफ कर रहे थे चुपा और जो अगही आपने अपनी असलियत चुपाई तो आप एक मस्दमी दुनिया में रहते हैं यह तस्वीरे रविवार की हैं कॉंग्रिस के वरिष निता गुलाम नवी आज़ाद जम्मू में एक कारिक्टर में बोल रहे थे प्रशनसा के पुल बांधने लगे और जबान पर नाम था प्रधान मंत्री मोदी का आज़ाद ने एक तरह से मोदी की तारिफों का रिटन गिफ्ट दिया दुनिया को वर्शों तक याद रहेगी वो तस्वीर जब ये मोदी ने अपने मित्र गुलाम नवी आज़ाद का गुणगान किया था उस दिल सिर्फ मोदी नहीं रोई थे पक्ष रोया था बेपक्ष रोया था संसत की हर दीवार रोई थी उन्हें मुझे फोन किया और जैसे अपने करिवार के सदस्व की चिंता करें वैसी चिंता राजसभा के अंदर मोदी ने जब आजाद की तारिफ की तो सियासी अटकलों का बाजार गर्म हो गया अब आजाद ने मोदी की तारिफ कर अफ़ाओं को हवा दे दी है लोग तो पूछेंगे कि ये रिश्टा क्या कहलाता है क्या ये आजाद की भीवी में एंट्री का संकेत तो नहीं असलियत है उसको नहीं चुपा और अब देखे आज सुबा की हेडलाइन्स नमस्ते मैं हूँ मिनाक्षी जोशी वीडियो और खबरों से अपडेट रहने के लिए इंडिया टीवी यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें बेल आइकन दबाना ना भूले जुड़े रहें इंडिया टीवी के साथ